अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ हैदराबाद की फ़ेमस ड्रिंक Kairi Ka Abshola, जो इस तपती गर्मी में आपकी बॉडी को ठंडक और राहत देगी और इस रमज़ान के महीने में भी आप इसे इफ्तार में बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक पूरा वॉच करिए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कैरी, इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे हम और इसे हम कुकर में गलाएँगे। तो यहाँ पर मैंने डाला है दो ग्लास के करीब पानी और इसे हम प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे तीन से चार सीटी कैरी अच्छे से सॉफ्ट होने तक। तो कैरी यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और इसका छिलका भी अच्छे से गुठली से सेपरेट हो गया है। अब हम इसे दूसरे वेजल में डाल देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद गुठली और छिलके में से हम सारे पल्प को अच्छे से मथ के इस तरीके से सेपरेट कर लेंगे। सारे पल्प को हमें इसमें से निकाल लेना है। तो इस तरह की गाढ़ा पल्प हमें मिल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे शुगर। तो यहाँ पर मैंने पाउडर्ड शुगर का इस्तेमाल किया है। तीन टीस्पून शुगर ऐड करेंगे। आप अपने मिठास के हिसाब से शक्कर को कम ज़्यादा रख सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम शक्कर मेल्ट होने तक। अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास ठंडा पानी, इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी के हमें जूस को रखना है। अब हम इसे सर्विंग ग्लासेस में डालेंगे। तो सबसे पहले हमें आइस क्यूब्स को डालेंगे और तैयार किया हुआ जूस को हम ग्लासेस में डालेंगे। तो आप भी इस गर्मियों के सीज़न में इस abshola की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को दबाइए। इससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।